मुलायम सिंह जी अखिलेश जी के अंदर पूरे फिट बैठ रहे हैं। इनके जो प्रशासनिक अधिकारी जिसे कह लें खेतों के, बाबा जी के साण हैं, मतलब उनसे पिछड़े से इतनी एलर्जी है कि वो गंगा जल से धुलवा देंगे। भारतीय जनता पार्टी में सबसे ज़्यादा अगर कोई परेशान है तो किसान है।
नमस्कार, मैं मलिक इमरान, आप देख रहे हैं Liveupnews24। इस समय हम समाजवादी पार्टी कार्यालय के बाहर खड़े हुए हैं। कुछ युवा नेता हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। आइए हम उनसे जानते हैं आज मुलायम सिंह यादव जी की प्रथम पूर्णतिथि है, इसके बारे में उनसे। जी, आज स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव जी की आज पहली पूर्णतिथि है, तो उनके विचारों के बारे में आपका क्या कहना है?
सर्वप्रथम परम आदरणीय श्रद्धेय गरीबों, शोषित, वंचित, पीड़ित किसान नौजवान के मसीहा धरती पुत्र आदरणीय परम श्रद्धेय मुलायम सिंह यादव जी को हम नमन करते हैं। जब हम बात मुलायम सिंह यादव जी के करते हैं तो हम उनको देखते हैं, मुलायम सिंह यादव जी हरदम दबे कुचले और पीछे तबके के लोग की बात किए हैं, शोषित वंचित की बात किए हैं, किसान की बात किए हैं, नौजवान की बात किए हैं। आज जब हम देखते हैं इस सरकार में, तो सबसे पहले मैं बात करूंगा किसान की। इस सरकार में अगर सबसे ज़्यादा परेशान कोई है तो भारतीय जनता पार्टी में सबसे ज़्यादा अगर कोई परेशान है तो किसान है। किसान आज देख रहे हैं समय से न डाई पाते हैं, न यूरिया पाते हैं, और सबसे ज़्यादा जो बिजली से सिंचाई करते हैं तो इस समय गांव में बिजली भी नहीं आ रही है। और जब ये सब से करके तैयार करके थोड़ा बहुत खड़ी होती है खेती, तो बाबा जी के द्वारा छोड़े गए उत्तर प्रदेश में सांड, इनके जो प्रशासनिक अधिकारी जिसे कह लें खेतों के, बाबा जी के सांड हैं, वो चरने का काम कर दे रहे हैं। आए दिन आप देखते होंगे न्यूज़ों में, अखबारों में जब हम पढ़ते हैं तो दिल दहल जाता है कि किसान
नहीं, आए दिन तो अखिलेश यादव जी इसके लेकर कोई ना कोई ट्वीट कर देते हैं कि आज यहाँ पे इतने साड़ दिखे, ये लड़ाई करते दिखे, ये कहीं ना कहीं तो हमको
नहीं, दिखने की बात नहीं, आप जब आंकड़ा देखेंगे तो सबसे ज़्यादा अगर मृत्यु भी हो रही है हाईवे पे या किसी सांड से ही लड़के, तो बाबा जी के आदमी है तो मुकदमा किस पे लिखाया जाए, ये भी तो सवाल बनता है।
तो साड़ बाबा जी के आदमी हैं।
बाबा जी छुड़वाए हैं तो बाबा जी के ही आदमी हैं और सबसे बड़े प्रशासनिक अधिकारी उनके हैं। और आप ध्यान दीजिएगा, बाबा जी के साड़ से किसान परेशान है, नौजवान परेशान, यहाँ की आम जनमानस परेशान है। लेकिन क्या कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं नौजवानों की। इस सरकार में न बेरोजगारी है, आए दिन महंगाई बढ़ती चली जा रही है। नौजवानों को रोजगार देने की जो दो करोड़ की बात किए थे, आज इस सब मामले में फेल हैं। तो जब हम बात करते हैं नौजवानों, जब इतना नौजवानों को परेशान करने का काम करते हैं तो बाबा जी भी समझ जाएं, भारतीय जनता पार्टी को फेंकने का, उखाड़ के फेंकने का काम अगर उत्तर प्रदेश में या देश में कोई करने वाला है तो नौजवान छात्र करने वाला है। बाबा जी जिस तरह अहंकार में डूबे हुए हैं, हिंदू मुस्लिम करा दें, सबसे बड़ा एजेंडा इनका रहता था कि हिंदू मुस्लिम करा दें, अगर हिंदू मुस्लिम में लड़ाएंगे तो हिंदू वोट हमको मिल जाए। लेकिन हिंदू और मुसलमान इनके भड़काऊ भाषण से भड़कने वाले लोग नहीं हैं। हम भारतीय तहजीब को मानने वाले लोग हैं। हिंदू मुस्लिम तहजीब जो हमारी है, भारत की सांस्कृतिक, यहाँ कई धर्म को मिला के जो धर्म एक साथ लेकर चलने का काम करता है वो भारत हमारा करता है, इंडिया करता है। आज जब इंडिया के नाम से अलायंस हुआ है तो इससे भी इनको घबराहट, हम इंडिया का नाम हटा देंगे, भारत कर दे रहे हैं।
तो जैसे आपने कहा कि इंडिया के नाम से अलायंस हुआ है, तो स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव जी जब थे तो congress से वो कतई भी गठबंधन करना नहीं चाह रहे थे, तो इस समय जो गठबंधन हो गया तो आप जी
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को जो हटाने में साथ दे, राजनीति में स्थिति परिस्थिति में काम होता है। अगर भारतीय जनता पार्टी को हटाने में जो भी सहयोग देना चाहेंगे, बड़े दिल से आएँ। हमारे नेता बड़े दिल से काम किए हैं। समाजवादी पार्टी अपने छोटी पार्टियों को ज़्यादा से ज़्यादा सम्मान देने का काम की। जो पार्टी कभी कोई निचले स्तर में नहीं दिखती थी, आज उनको ऊपर ले जाने का।
तो छोटी पार्टी इसमें कौन है?
जो यहाँ के स्थानीय दल हैं, जो दो दो चार सीटें वाले हैं, वो सबको लेकर चलने का काम करते हैं। और भारतीय जनता पार्टी लगातार लोगों को परेशान करने का काम करती है। और मुद्दे की बात करिए, महंगाई, बेरोजगारी, छात्रों के साथ जो हनन हो रहा है, उस पर आप बात करिए। ये पार्टी कितनी सीटों पर लड़ेंगी उसकी बात नहीं। मुलायम सिंह जी का का हरदम वो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी या जो भी इस मानववादी लोग के विचारधारा के लोग हैं, जो दलित को अछूत मानते हैं, पिछड़े को, अब बताइए पिछड़ा मुख्यमंत्री थे अखिलेश यादव जी, मतलब उनसे पिछड़े से इतनी एलर्जी है कि वो गंगा जल से धुलवा देंगे। सबसे ज़्यादा पिछड़ों का अगर कोई बेइज्जती किया है तो भारतीय जनता पार्टी करती है, और सबसे ज़्यादा छात्र छात्रों को परेशान करने का काम अगर कोई कर रहा है तो भारतीय जनता पार्टी कर रही है। आए दिन पेपर कराएंगे, पेपर लीक हो जाएगा।
मतलब आपका कहना है कि योगी आदित्यनाथ जी मुख्यमंत्री बनने के बाद जब कार्यालय में एंट्री किए थे तो उन्होंने गंगा जल मैं अपने आवास में तो किए थे, तो गंगा जल से उसको धुलवा दिया, तो ये पिछड़ों का अपमान किया गया।
कार्यालय में नहीं जब पिछड़ों का अपमान जो बताइए, जिसका बाप मुख देश का रक्षा मंत्री रहा हो, देश के लिए इतना काम किया हो, जो जो तीन बार का मुख्यमंत्री रहा हो, वो खुद जो लड़का उनका मुख्यमंत्री रहा हो, बताइए उसके लिए ऐसी मानसिकता अगर इनके अंदर है तो आप समझ लीजिए पिछड़ों के लिए इनके अंदर कितनी कूट कूट के पॉइजन भरे हुए हैं।
तीन बार के मुख्यमंत्री भी रहे।
इस पॉइजन को तभी, इस पॉइजन को अगर धोना हो तो मुलायम सिंह जी को विचारों को हमको लोगों के बीच में पहुंचाना होगा। और मुलायम सिंह के विचारा ही ऐसा है कि ये पॉइजन खत्म हो सकता है। समाजवाद ही एक ऐसी परिभाषा है जो इस पॉइजन को धो सकती है।
तो अखिलेश यादव जी के अंदर आपको मुलायम सिंह यादव जी वाली कौन कौन सी छवि दिख रही है?
मुलायम सिंह जी अखिलेश जी के अंदर पूरे फिट बैठ रहे हैं। ऐसा कोई नीति नहीं है जो मुलायम सिंह जी वाली अखिलेश जी में ना हो। एकदम जमीन पर अपने एक पुराने छोटे से छोटे कार्यकर्ता को पहचानने की हैसियत अगर कोई रखता है तो मुख्यमंत्री पूर्व मुख्यमंत्री आदरणीय अखिलेश यादव रखते हैं। क्योंकि आप देखे होंगे उत्तर प्रदेश में जब भी, अब देखिए इस समय लोक यात्रा रथ चल रहा है, शिविर, सबसे जमीन पे जाके कार्यकर्ताओं के घर पहुंच जा रहे हैं अखिलेश यादव रात रात, मतलब जो टार्च लेके चल देखिए चल रहा है। अभी आपने आदित्य योगी को, जी को कभी देखा है इस तरह चलते हुए? वो कभी नहीं चलेंगे, क्योंकि उनके अंदर घमंड है। बैकवर्डों का सम्मान नहीं चाहते हैं, मुसलमानों का सम्मान नहीं चाहते हैं, ये सिर्फ चाहते हैं। अब जान रहे हैं इस समय क्या करा रहे हैं, जान रहे हैं कि मुसलमान भी समाजवादी पार्टी के साथ है, गरीब स्वर्ण भी साथ है, पिछला भी साथ है और सब साथ हैं। तो इस समय ये देवरिया में रोटी सेकने का काम कर रहे हैं, जा चुनावी रोटी जिसे कहते हैं सेकने के राजनीतिक सेक रहे हैं। बताइए बताइए यादवों से ज़्यादा खास उनका कौन था ब्राह्मणों का? कृष्ण और सुदामा की दोस्ती है, टूटने वाली नहीं है। पहले प्रेम प्रेम यादव की हत्या होती है, ये प्रशासन की गलती है, हत्या कैसे हो जाती है?
देवरिया की आप बात कर रहे हैं।
आप देव, हम देवरिया की बात कर रहे हैं।
हाँ,
आज बाबा जी बताइए, जिसके घर में मृत्यु हुई है उसका आप पैमाइश करा रहे हैं, बुलडोजर चलाने की बात करें, मतलब जिसकी बेटियां रो रहा है, छोटा सा बाबू लड़का है वो रो रहा है, आप उसके हक की बात नहीं करेंगे। देखिए उनकी मानसिकता है, वो तो देखिए वो लोग ऐसी मानसिकता रखते हैं कि हम लोग को अछूत मानते हैं, गरीब गरीब को अछूत मानते हैं, समाजवादी पार्टी के को भी अछूत ही समझिए मानते हैं, क्योंकि ये ऐसी पार्टी है समाजवादी पार्टी, दलित, शोषित, वंचित, पीड़ित, मुसलमान, नौजवान, किसानों के हक की बात करती है, जो भारतीय जनता पार्टी को पसंद नहीं है। भारतीय जनता पार्टी तो वहाँ बताइए, अब उन्हें त्रिपाठी जी से मैं पूछना चाहता हूँ, कितने दिन आप गए हैं जो कानपुर वाली लड़की के साथ जब जल के राख हुई है, तो कितने दिन आप उनके ब्राह्मण परिवार के पास गए हैं ललकारने? आज आप यादव से हो गया तो आप यादव और ब्राह्मण करवाना चाह रहे हैं? एक गंदी राजनीति करना बंद कर दें त्रिपाठी जी। उनको तो चाहिए दोनों परिवार से मिलें, दोनों से जानें। सरकार की ये होनी चाहिए, सरकार किसी एक जात धर्म की नहीं होती। अगर सरकार है तो सरकार दोनों के लिए बराबर है, किसी एक के लिए नहीं है।
तो जैसे देवरिया में जो कांड हुआ है प्रेमचंद्र यादव जी की, तो वहीं पे सत्यप्रकाश दुबे जी हैं, तो समाजवादी पार्टी के जो कद्दावर नेता हैं, ब्राह्मण छवि के नेता हैं, तो वो सत्यप्रकाश दुबे के साथ खड़े क्यों नहीं नजर आ रहे? क्या ऐसी क्या मजबूरी है?
आ, आप आप देखेंगे अभी हमारे समाजवादी पार्टी के विनय कुमार तिवारी, विनय कुमार मिश्रा जो हैं, वो गए थे मिलने ब्राह्मण परिवार से और खड़े हैं, मजबूती से खड़े हैं।
नहीं, मिलने तो गए हैं, लेकिन
हम समाजवादी पार्टी दोनों साइड मतलब सत्य के साथ खड़ी है, किसी के साथ अन्याय न होने पाए, न्याय मिले दोनों को। अगर अन्याय होगा सबसे बड़ा पाप वही होगा।
जैसा कि सुना आपने, इनका साफ कहना है कि bjp हिंदू मुस्लिम की राजनीति कर रही है। वही देवरिया कांड को लेकर कहा कि अखिलेश यादव दोनों पक्ष के लेकर चल रही है, किसी के साथ अन्याय होना नहीं देखना चाहती है। वीडियो जर्नलिस्ट अंकित यादव के साथ मैं मलिक इमरान।